जय हिंद। Abhyas online class की इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, छत्तीसगढ़ व्यापम की जितने भी कंपटीशन एग्जाम होते हैं, एंट्रेंस एग्जाम होते हैं, उसमें रीजनिंग के प्रश्न पूछे जाते हैं। उन्हीं रीजनिंग के प्रश्नों को हम लोग इस वीडियो में प्रैक्टिस करने वाले हैं, तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों, पहला प्रश्न देख लेते हैं। पहला प्रश्न दिया हुआ है, दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द चुनिए। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, उनमें से तीन जो है किसी न किसी एक समूह से बिलोंग करते हैं, लेकिन एक जो है वो दोस्तों वो जो है पूरी तरीके से अलग है। तो चलिए देखते हैं वो कौन सा है। तो ऑप्शन देख लेते हैं, अप्रैल, जून, अगस्त, सितंबर। तो हम जानते हैं दोस्तों सभी के सभी जो हैं दोस्तों महीनों के नाम हैं, तो इनमें से अलग कर पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। तो हम लोग सबसे पहले हम लोग इसमें देख लेते हैं दिनों की संख्या, ठीक है। तो अप्रैल में कितने दिन आते हैं, जून में कितने दिन आता है, अगस्त में कितना दिन आता है और सितंबर में कितना दिन आता है। तो दोस्तों अप्रैल में होता है वो दोस्तों तीस का महीना होता है। उसी तरीके से जून भी कितने का महीना होता है, तीस का महीना होता है। अगस्त जो है दोस्तों ये होता है इकतीस का महीना और सितंबर भी होता है तीस का महीना। तो आप समझ ही सकते हो दोस्तों, अब इसमें से भिन्न को छांटिए तो आप आसानी से समझ पाओगे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, भिन्न हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ इस तरीके का प्रश्न जब भी पूछा जाएगा आप आसानी से ज़रूर सॉल्व कर पाओगे। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतीकों के उपयुक्त सेट का चयन कीजिए। तो दोस्तों नीचे प्रतीक दिया हुआ है, देखिए ए ऑप्शन में सिंबल, ठीक है, संकेत, उन्हीं को क्या करना है इसमें अप्लाई करना है और हमको क्या लाना है, नब्बे लाना है। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसको हम लोग लाएंगे तो वो क्या हो जाएगा, पूरी तरीके से सेटिस्फाई हो जाएगा। तो दोस्तों जब भी इसमें क्या करते हैं स्टूडेंट, सबको रख रख करके देखते हैं। जैसे पहला ऑप्शन आ गया तो पहले गुणा को रखेंगे, यहाँ पर माइनस को रखेंगे और उसके बाद भाग को रखेंगे और बॉडमास लगा करके सॉल्व करते रहेंगे। अगर ये नहीं आता है तो बी ऑप्शन को आप रख करके देखोगे तो दोस्तों इसमें काफ़ी समय लगता है। तो सबसे पहले मैं ट्रिक बता रहा हूँ, उससे करना हो। दोस्तों जब भी ऑप्शन में दिया तो ऑप्शन को तो उठाना ही है, लेकिन सबसे पहले हमको क्या उठाना है, जो भाग वाला दिया रहेगा उसको उठाना है, ठीक है। जैसे ये भाग वाला कहाँ पास है, लास्ट में, तो हम लास्ट में इसको क्या कर देते हैं, भाग लगा देते हैं और भाग देने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों क्या हो जाएगा, उन्नीस से कटेगा क्या, नहीं कटेगा, एक दशमलव नौ में जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, पूरी तरीके से जो है पूरी दशमलव में आ रहा है, चूँकि हमको क्या लाना है, हमको जो है पूरी तरीके से पूर्णांक में लाना है। अगर इससे पहले गुणा रहता तो दोस्तों थोड़ा सा सोच सकते थे कि जो है यहाँ पास जो है कट बन सकता है, लेकिन यहाँ पास माइनस दिया हुआ है तो हमारा क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन गलत हो जाएगा। उसी तरीके से बी ऑप्शन को देख लेते हैं। तो बी ऑप्शन में जो भाग का सिंबल है वो कहाँ पास है, बीच में है, तो हम यहाँ पास लगा देते हैं। और चलिए इसको काट के देखेंगे तो दोस्तों उन्नीस से काटेंगे तीन को तो कटेगा क्या, जैसे तीन को भाग देना है दोस्तों किससे, उन्नीस से, तो ये जाएगा क्या, बिल्कुल नहीं जाएगा, ठीक है। दशमलव में इसमें भी आएगा तो हमारा बी ऑप्शन भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तीसरा ऑप्शन देख लेते हैं। तो तीसरा ऑप्शन भी उसी तरीके से है, जैसे भाग और माइनस, तो हम लोग पहले ऑप्शन में गलत था, उसी तरीके से सी ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। दोस्तों जब पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन गलत हो तो हमारा डेफिनेटली चौथा ऑप्शन क्या होता है, सही होता है, ठीक है। तो चलिए इसको अप्लाई करके देख लेते हैं, यहाँ पास आता है कि नहीं आता है। तो सत्ताईस गुना क्या करेंगे दोस्तों, तीन करेंगे, प्लस हो जाएगा दोस्तों हमारे पास कितना हो जाएगा, उन्नीस माइनस कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। चूँकि हम जानते हैं दोस्तों बॉडमास के अकॉर्डिंग जो है सबसे पहले हम लोग देखिए बी ओ डी M A S, ठीक है, ठीक ठीक है। तो बी मतलब क्या होता है बॉर्डर, ऑफ मतलब ऑफ मतलब का वाला, डी मतलब डिवाइडेड जो है डिवाइड करना है, एम मतलब क्या हो जाएगा मल्टीप्लिकेशन, ए मतलब क्या हो जाएगा एडिशन, उसके बाद क्या हो जाएगा सब्सट्रैक्शन मतलब घटाना। तो चलिए गुणा वाला पहले कर लेते हैं। तो क्या करेंगे दोस्तों, गुणा वाला जब करेंगे तो सात सात कितना हो जाएगा इक्कीस, हासिल आए दो हो जाएगा। उसी तरीके से तीन दूनी छः और दो कितना हो जाएगा दोस्तों, तीन दूनी छः, सात और एक कितना हो जाएगा आठ, कितना हो गया इक्यासी हो गया। और इक्यासी दोस्तों हम लोग मल्टीप्लाई कर लिए, उसके बाद क्या होता है एडिशन, तो एडिशन में कितना जोड़ेंगे उन्नीस जोड़ देंगे। तो चलिए उसी में उन्नीस जोड़ देते हैं। तो ये क्या हो जाएगा दस नौ है, नौ में से क्या हो जाएगा दोस्तों ये हो जाएगा कितना हो जाएगा नौ और एक दस का शून्य हासिल आया एक, आठ और एक नौ, नौ और एक कितना हो जाएगा दस। तो दस को कितना आ गया दोस्तों सौ आ गया। और बचा हमारे पास क्या हो जाएगा लास्ट वाला है सब्ट्रैक्शन, तो दस को क्या कर देंगे सब्ट्रैक्शन मतलब क्या कर देंगे माइनस कर देंगे। तो जब माइनस कर देंगे दोस्तों तो कितना आ जाएगा सौ में से दस घटा देंगे तो हमारे पास बचेगा नब्बे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो रहा है बिल्कुल सेटिस्फाई हो रहा है, तो हमारा डी ऑप्शन क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही सिंपल सा है। इसमें देखिए दी गई श्रृंखला में से अगला पद कौन सा होगा उसको देखना है। तो तीन को ऐसा क्या किया गया है चार लिख दिया गया है, मतलब इसमें एक जोड़ दिया गया है, चार और में क्या कर दिया गया है पाँच जोड़ दिया गया है, ठीक है। तो क्या हो गया नौ हो गया, उसमें क्या जोड़ दिया गया दोस्तों छः जोड़ दिया गया, ठीक है। तो इसमें पैटर्न हमको बिल्कुल समझ नहीं आ रहा है, तो थोड़ा सा आप भी दिमाग लगाइए, वीडियो को पॉज कर दीजिए और अगला क्रम जो होगा विलुप्त संख्या उसकी जगह क्या आएगा मुझे कमेंट करके बताइए, ठीक है। ऑप्शन दिया है दो सौ तिरालीस, दो सौ छप्पन और तीन सौ चौबीस और जो है आपका तीन सौ छप्पन, ठीक है। तो चलिए इसमें आपको मैं बता देता हूँ पैटर्न किस तरीके से बनेगा, ठीक है। अगर आपसे दिमाग लगाना चाहते हो तो वीडियो को पॉज करके थोड़ा सा दिमाग लगा लीजिए, देखते हैं किस तरीके से बनेगा। देखिए हमारे पास है दोस्तों तीन है, तीन का मल्टीप्लाई होगा तीन से, तो क्या हो जाएगा तीन तिया नौ, नौ में फिर से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तीन का, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा नौ तिया कितना हो जाएगा दोस्तों सत्ताईस, और सत्ताईस में दोस्तों फिर से हम लोग क्या करेंगे तीन का गुणा कर देते हैं, तो दोस्तों क्या हो जाएगा इक्यासी आ जाएगा, ठीक है। सत्ताईस तिया कितना हो जाता है दोस्तों इक्यासी, ठीक है। नहीं होता तो चलिए देख करके देख लेते हैं, सत्ताईस गुणा तीन, ठीक है। सात तिया कितना हो जाएगा इक्कीस, हासिल आया दो हो जाएगा, तीन दूनी छः और छः और दो कितना हो जाएगा आठ हो जाएगा, ठीक है, इक्यासी आ गया। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर पैटर्न बन रहा है एक एक के छूट में, ठीक है, एक एक क्रम में। उसी तरीके से देख लेते हैं दोस्तों यहाँ पास चार चौक हो रहा है सोलह, मतलब क्या हो रहा है चार का गुणा हुआ है तब सोलह आया है। उसी तरीके से सोलह चौक कितना हो जाता है चौंसठ, मतलब चार का गुणा हुआ है। तो आने वाला अगला जो क्रम है दोस्तों यहाँ पास इसमें क्या हो जाएगा, इसमें भी सॉरी चार का गुणा होगा, ठीक है, चार का क्या हो रहा है गुणा हो जा रहा है, तो चार का हम लोग क्या कर देंगे गुणा कर देंगे। किसमें गुणा करेंगे दोस्तों चौंसठ में, तो चौंसठ क्या करेंगे गुणा चार करेंगे, तो चार चौक हो जाएगा सोलह, सोलह का कितना हो जाएगा छः, हासिल आया एक, छः चौक कितना हो जाएगा दोस्तों चौबीस, चौबीस और एक कितना हो जाएगा पच्चीस, कितना आया दो सौ छप्पन। दो सौ छप्पन हमको कौन सा ऑप्शन में देखने को मिल रहा है ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है, तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस तरीके का प्रश्न जब भी पूछा जाएगा आप आसानी से ज़रूर सॉल्व कर पाओगे। चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वेन डायग्राम से संबंधित प्रश्न है। प्रश्न दिया हुआ है नीचे दी गई प्रश्न का सही वेन आरेख बताइए। दिया हुआ है नागरिक, शिक्षित और मनुष्य।
हम जानते हैं दोस्तों जो नागरिक होता है वही क्या होता है, शिक्षित होता है, और कौन भी होता है वो नागरिक जो होता है वो मनुष्य होता है। मतलब दोस्तों जो नागरिक है तो नागरिक के लिए क्या कौन सा वेन डायग्राम बनेगा, इस तरीके का वेन डायग्राम बनेगा, ठीक है। लेकिन नागरिक कौन होता है दोस्तों, जो शिक्षित होता है, मतलब नागरिक के अंतर्गत ही कौन आ रहा है आपका, शिक्षित आ रहा है। लेकिन दोस्तों मनुष्य जो है वही तो शिक्षित होता है ना, लेकिन सभी मनुष्य शिक्षित होता है क्या, नहीं होता, कुछ मनुष्य जो है अशिक्षित भी होते हैं। तो मतलब क्या हो जाएगा उसके लिए, मनुष्य के लिए कौन सा वेन डायग्राम आएगा, इस तरीके से, ठीक है। तो इस तरीके से हमको कौन सा ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है, तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो हमारा सबसे ऊपर वाला है वो दोस्तों नागरिक है, और उसमें से एक जो है शिक्षित है और दूसरा क्या है, मनुष्य है, ठीक है। तो इस तरीके का वेन डायग्राम वाले प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आपको क्या करना है, प्रिपरेशन लगातार करते रहना है। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दिया हुआ है, दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात करनी है। तो लुप्त संख्या आपको ज्ञात करनी है, तो किस तरीके से करेंगे, दिया हुआ है लुप्त संख्या कहाँ पास, यहाँ पास क्वेश्चन मार्क की जगह, ठीक है। तो दिया है आठ, दस, सत्रह, ग्यारह क्वेश्चन मार्क, दस, सोलह, ग्यारह और आठ। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, चलिए हम लोग देख रहे हैं। तो यह है आठ, दस, सत्रह, ग्यारह क्वेश्चन मार्क, दस, सोलह, ग्यारह और आठ, ठीक है। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं इसमें क्या होगा। तो सबसे पहले हम लोग समझने की कोशिश करते हैं दोस्तों, आठ और सोलह को अगर जोड़े तो ग्यारह आता है क्या, बिल्कुल नहीं आता। उसी तरीके से आठ और सत्रह को जोड़े तो आता है क्या, नहीं। तो दस और आठ को जोड़ेंगे तो सत्रह आता है क्या, नहीं आता, अठारह आता है, ठीक है। उसी तरीके से इसमें देख लेते हैं सोलह है और आठ है, इसको अगर जोड़ते हैं तो आठ आता है क्या, बिल्कुल नहीं आता। तो पैटर्न दोस्तों पूरी तरीके से क्या हो रहा है, इधर उधर कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। तो ऐसी स्थिति में क्या करना है, हमको पूरे को जोड़ देना है, या रो रो को जोड़ करके देखते हैं एक बार, या फिर क्या करेंगे कॉलम कॉलम को जोड़ जोड़ करके देखेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से अगर हमारा पैटर्न सही आता है तो योग जो है सही होना चाहिए, ठीक है। जैसे क्या करते हैं, दस आठ हो गया अठारह, अठारह में दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, सत्रह को जोड़ देंगे तो सत्रह दूनी चौंतीस और एक क्या हो जाएगा पैंतीस। कितना आया योग जो है दोस्तों पैंतीस के बराबर आ रहा है। उसी तरीके से नीचे वाला जोड़ देते हैं तो दस हमारे पास है सोलह और जो है ग्यारह, तो ग्यारह है दोस्तों तो वो क्या हो जाएगा आपका छब्बीस और एक कितना हो जाएगा सत्ताईस, और सत्ताईस में जब हम लोग क्या करेंगे दोस्तों आठ जोड़ देंगे तो हमको कितना मिल जाएगा, हमको मिल जाएगा पैंतीस, ठीक है। सत्ताईस में कितना जोड़ेंगे दोस्तों, आठ जोड़ देंगे ये वाला, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा पैंतीस हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए इसको पूरा को जोड़े तो कितना आया पैंतीस आया, इस सभी को जोड़े तो पैंतीस आया, तो इन सभी को जोड़ेंगे तो हमको कितना मिलना चाहिए पैंतीस मिलना चाहिए, क्योंकि हमारे पास क्या है ऑलरेडी ग्यारह है और दस है, तो ग्यारह और दस हो जाता है दोस्तों हमारे पास इक्कीस। तो इक्कीस में हम लोग कितना जोड़े कि हमको कितना मिल जाए दोस्तों पैंतीस, तो पैंतीस में क्या कर देंगे इक्कीस को घटा देंगे तो हमको वो संख्या मिल जाएगी, ठीक है। तो पाँच में से एक घट गया तो कितना हो जाएगा चार, और आ, तीन में से दो गया तो एक, तो कितना आया दोस्तों चौदह आया। तो चौदह हमको कौन सा ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है, तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। तो यहाँ पास क्या आ जाएगा दोस्तों चौदह आ जाएगा। तो ये तो था दोस्तों राइट टू लेफ्ट या लेफ्ट टू राइट में। अगर अप एंड डाउन में देखते हैं तो दोस्तों क्या इसका योग जो है पैंतीस के बराबर आता है, ठीक है। तो ग्यारह और आठ जो है, ठीक है, तो ग्यारह और आठ कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा उन्नीस, उन्नीस और छः कितना हो जाएगा पैंतीस, ठीक है। उसी तरीके से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पास हो जाएगा दस और ग्यारह हो जाएगा हमारे पास कितना हो जाएगा दोस्तों, दस और ग्यारह हो जाएगा इक्कीस, और इक्कीस में हम लोग क्या करेंगे चौदह जोड़ेंगे तो हमारे पास हो जाएगा पैंतीस। उसी तरीके से इसका योग भी जो है पैंतीस के बराबर आ रहा है। तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों इसमें जब भी प्रश्न पूछा जाएगा आपको इसी पैटर्न से बनाना है। रीजनिंग के जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना जल्दी क्वेश्चन बनता है, तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें और मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए। वीडियो कैसा लग रहा है ज़रूर बताइए, वीडियो अच्छा लग रहा है तो ज़रूर लाइक कर दीजिए और जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है ज़रूर ऑन कर लीजिए, ताकि इसी तरीके का ज्ञानवर्धक वीडियो आपको मिलता रहेगा, ठीक है। और इसके लिए कौन सा बुक आपके लिए बेस्ट रहेगा मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ से ज़रूर चेकआउट कर लीजिए। चलिए मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तो मुझे दीजिए इजाज़त, take care, all the best, जय हिंद।